नमस्कार आपुजी देख रहे हैं MNS निउस लाइपर देखते आज की कुछ खास खबरें मसका साथ पूलिया पर युवक की निर्मम हत्या लकडगंश थाने के तहत मसका साथ पूलिया पर एक तीस वर्षे युवक की दो तीन अपराधियों ने मिलकर चाकू घोब कर हत्या कर दी यह वार्दा शनिवार राद साड़े आड़ बजे के दोरान हुई है मृतक युवक भिलाई निवासी सुभाश विश्वकर्मा है आरोपियों ने सुभाश को पूलिया पर ही घेर कर उस पर चाकू से वार किया उसके लहु लोहान होकर सड़क पर गिरते ही आरोपि वहार से फरार हो गए हत्या की वज़ा पता नहीं चल पाई है फिलाल पूलिस इस मामले की जार्च कर रही है नहीं सुलजी अपहरन मामले की गुथी चात्रा की आत्मत्या या फिर हुई हत्या साकूली का अपहरन प्रकरत कख्षा दस्वी की लड़की का सड़ी हुई अवस्था में शव बरामत होने में अभी दो महिने का कार्यकाल बीच चुका है इसके बावजुद भी सच्चाय सामने नहीं आई है पुलिस पीम हवाल की प्रतिक्षा कर रही है उक्तर छात्रा ने आत्मत्या की या फिर उसकी किसी ने हत्या कर दी इस मामले में कोई ठोस सबुद सामने नहीं आए है इस कारण अभी यह जाच सीआडी की और देने की मांग हो रही है पत्नी की निर्मम हत्या कर पती फरार शरावी पती से तंग आकर एक महिला अपने दो मासुम बच्चों के साथ काम की तलाश में और अंगाबाद आई थी उसका पती भी उसे ढूंटते हुए यहाँ पहुचा और विवाद किया तथा हतोडे से कुचल कर पत्नी की निर्मम हत्या कर दी यह वारदा देवलाइक परी सर में शनिवार की सुवच सामने आई हत्या के बाद पती ने दो वर्शे मासुम को पत्नी के शवके पासी छोड़ दिया और पाच वर्शे बेटे को लेकर फरार हो गया बताया जाता है कि पत्नी के पैसों से ही आरूपी पत्नी शराब पीता था और पैसे न देने पर उसके साथ मार्पिट किया करता था फिलाल पूलिस इस मामले की जार्ज कर रही है अब आप हमारी चेनल को एप पर भी देख सकते हैं प्ले स्टोन में जाकर झाल झाल